बिग डैडी, आपको तो याद ही होगा दोस्तों, जब महिंद्रा Scorpio N को लॉन्च कर रही थी तो काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट कर दिया गया था। चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ Scorpio N की ही बात हो रही थी। अब चारों तरफ बात हो रही है new Tata Safari, new Harrier की, क्योंकि इसका जो फेसलिफ्ट आ गया है, एडास का लेवल टू आ गया है, बहुत सारे फीचर्स आ गए हैं, इंटीरियर एक्सटीरियर काफ़ी ज़्यादा बदल दिया गया है। लोग जो है ना लैंड रोवर से कंपेयर भी करने लगे हैं, जो सफारी से पाँच गुना ज़्यादा महंगा है। तो आज की इस स्पेशल वीडियो में दोस्तों हम आपको अच्छे से बताने वाले हैं कि भाई अगर आप लेने वाले हैं Scorpio N और आप कंफ्यूज हैं कि Scorpio N लूँ या फिर New Tata Safari, क्योंकि दोनों ही सेवन सीटर है, दोनों ही लेटेस्ट है और कौन सा ज़्यादा बेहतर रहेगा, तो चलिए इस वीडियो को अच्छे से देखिए क्योंकि इन्फॉर्मेटिव और डिटेल वीडियो है, आपके बड़े काम आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक स्पेशल लाइक तो बाइक के लिए बनता है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इंजन की। Tata Safari में आपको टू लीटर का इंजन मिलता है, जो आपको मैनुअल में 16 का माइलेज देता है और ऑटोमेटिक में 14 का माइलेज देता है। अगर हम बात करते हैं स्कॉर्पियो की, तो ये तीन इंजन ऑप्शन में आता है। पहला आता है दोस्तों डीजल में 2.2 लीटर का, और दूसरा आता है डीजल में ही 2 लीटर का, और तीसरा आता है दोस्तों इसका पेट्रोल इंजन। अगर आप सेवन सीटर पेट्रोल कार लेना चाहते हैं तो Tata Safari में तो आपको पेट्रोल इंजन मिलेगा नहीं। टाटा इशारा कर रही है कि जल्द ही वो पेट्रोल इंजन लाने वाली है। दोनों कारों में दोस्तों आपको सिक्स गियर मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक वेरिएंट मिल जाता है। अभी Tata Safari Facelift जो हुई है ना दोस्तों, ये बहुत सारी कारों को टक्कर दे रही है। सिर्फ Scorpio N को नहीं, Scorpio N को टक्कर दे रही है, XUV 700 को टक्कर दे रही है, अल्कजार को टक्कर दे रही है, जीप कंपास को टक्कर दे रही है, Mg Hactor plus को टक्कर दे रही है और भी बहुत सारी कारों को टक्कर दे रही है। और दोनों की दोनों कारें जो है ना दोस्तों मेड इन इंडिया है। फीचर्स में, लुक में, मजबूती में Tata Safari का जवाब नहीं है दोस्तों। लेकिन एक चीज़ के लिए ये बेचारी पीछे रह जाता है, वो है four wheel drive, all wheel drive. Mahindra Scorpio N में आपको रियल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन मिलता है, फोर व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन मिलता है। New Tata Safari Facelift में आपको सिर्फ और सिर्फ रियल व्हील ड्राइव का ही ऑप्शन मिलता है। टाटा कंपनी सिग्नल दे रही है कि कुछ समय के बाद वो ऑल व्हील ड्राइव भी लाने वाली है और पेट्रोल इंजन भी लाने वाली है। तो फोर व्हील ड्राइव की जो कमी है ना दोस्तों, बहुत सारे लोगों को खल रही है। Scorpio N में आपको मिलता है वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक और Tata Safari Facelift में भी आपको फ्रंट एंड रियर में डिस्क ब्रेक मिल जाता है। अब यहाँ पे जो है ना दोस्तों New Tata Safari Facelift जीत जाती है, क्योंकि न्यू Scorpio N में आपको मिल जाता है सत्रह इंच के एलॉय व्हील और New Tata Safari Facelift में आपको मिल जाता है उन्नीस इंच के एलॉय व्हील, जो और ज़्यादा ऊंचा बना देती है। और बात करते हैं दोस्तों सनरूफ की। स्कॉर्पियो में सबसे पहले सनरूफ जो है ना Scorpio N में आया, लेकिन Tata Safari में जो है ना दोस्तों आपको पैनोरामिक सनरूफ मिलता है और साइड में आपको एम्बिएंट लाइट भी मिलती है, लेकिन Scorpio N में आपको छोटा सनरूफ मिलता है और एम्बिएंट लाइट भी नहीं मिलती। एक्सटीरियर की बात करें दोस्तों फ्रंट लुक की, तो पहले ही नज़र में दोस्तों New Tata Safari Facelift जो है ना फ्यूचरिस्टिक कार लगती है। Scorpio N का L E D R L, इसके लाइट, इसके ग्रिल बहुत अलग है New Tata Safari Facelift से। तो आपको दोस्तों New Tata Safari Facelift ज़्यादा पसंद आ रही है बाहर से या फिर Scorpio N, बताइएगा नीचे कमेंट्स में ज़रूर। तो Scorpio N में दोस्तों एक्सटीरियर में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आपको New Tata Safari Facelift में मिल जाते हैं, जैसे रेन सेंसिंग वाइपर हो गए, टर्न इंडिकेटर हो गए और भी बहुत सारे फीचर्स। अब बात करते हैं दोस्तों इंटीरियर की। इंटीरियर में डुअल टोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको Scorpio N में भी मिल जाता है, New Tata Safari Facelift में भी मिल जाता है और दोनों कारों में आपको रियर एसी वेंट भी मिल जाते हैं। Push button start stop, connected car features, wireless charging इन दोनों कारों में मिल जाता है और दोनों ही कारों में इलेक्ट्रिकली सीट एडजस्ट हो जाता है। और New Tata Safari Facelift में तो आपको इसमें तीन तीन मेमोरी भी दिए गए हैं। और टाटा सफारी में दोस्तों आपको वेंटिलेटेड सीट मिल जाता है और New Tata Safari Facelift में आपको सीट जो है ना welcome करेगा। New Tata Safari Facelift में आपको स्मार्ट ई शिफ्टर मिल जाता है। वॉइस कमांड से आप सनरूफ को खोल सकते हैं, बंद कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकली जो है ना दोस्तों स्टीयरिंग हो जाता है जो काफ़ी ज़्यादा हल्का हो जाता है, आप एक उंगली से स्टीयरिंग को घुमा सकते हैं। मल्टीपल ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, जेस्टर कंट्रोल पावर टेलगेट मिल जाते हैं और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं दोस्तों जो आपको Scorpio N में नहीं मिलते हैं। एम्बियंट लाइट मिल जाती है। New Tata Safari Facelift में आपको एडास का लेवल टू मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों लंबाई चौड़ाई ऊंचाई में सबसे बेहतर कौन है, कौन है ज़्यादा ऊंचा, तो लंबाई और चौड़ाई में Tata Safari छः सात एम एम ज़्यादा है न्यू Scorpio N से। लेकिन अगर हम बात करें हाइट की तो बासठ एम एम छोटी है Scorpio N से new Tata Safari facelift. Wheel base में Scorpio N जो है ना दोस्तों सात एम एम ज़्यादा है, तो अठारह एम एम ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है New Tata Safari Facelift का। Scorpio N स्टार्ट हो जाती है तेरह लाख बीस हज़ार से साढ़े चौबीस लाख तक जाती है एक showroom price. New Tata Safari facelift जो है ना दोस्तों सोलह लाख से पच्चीस लाख तक जाती है एक शोरूम प्राइस। तो आपको दोस्तों Scorpio N ज़्यादा बेहतर लग रहा है या फिर new Tata Safari facelift, comment में जरूर बताएं। तो New Tata Safari Facelift और पुरानी वाली टाटा सफारी को कंपेयर करके आपको अच्छे से बताते हैं कि भाई कौन सी सबसे ज़्यादा बेस्ट है और आपको कौन सा लेना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं डायमेंशन की। लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई में जो है ना दोस्तों New Tata Safari Facelift पाँच एम एम, नौ एम एम, सत्रह एम एम ज़्यादा है पुरानी वाली टाटा सफारी से। व्हील बेस और ग्राउंड क्लियरेंस जो पहले टाटा सफारी थी और जो अभी नई फेसलिफ्ट आई है, दोनों का व्हील बेस और ग्राउंड क्लियरेंस दोनों का बराबर है। पुरानी वाली टाटा सफारी में हमें 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता था, नई वाली Tata Safari Facelift में भी हमें 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, क्योंकि New Tata Safari पुरानी टाटा सफारी के ही प्लेटफॉर्म पे बनाई गई है। इसका मतलब यही है दोस्तों कि पुरानी वाली टाटा सफारी में जितना आपको इंटीरियर में स्पेस मिलता था उतना ही स्पेस आपको नई वाली में भी मिलेगा। केबिन स्पेस जितना आपको पुरानी वाली टाटा सफारी में मिलता था उतना ही स्पेस आपको नई वाली टाटा सफारी में भी मिलेगा। बात करते हैं एक्सटीरियर की, तो एक्सटीरियर में पहले ही नज़र में पता चल जाता है कि New Tata Safari Facelift कौन है और पुरानी वाली टाटा सफारी कौन है। New Tata Safari Facelift में पूरा का पूरा बम्पर ही चेंज कर दिया गया है। एलईडी प्रोजेक्टेड फॉग लैम्प के अलग से हाउसिंग लगाए गए हैं। पुरानी वाली टाटा सफारी में हमें एच हेडलैम्प मिलते थे और नई वाली टाटा सफारी में फुल एलईडी हेडलाइट्स मिलते हैं। और तो और आपको फॉग लैम्प भी फुल एलईडी देखने को मिलता है। पहले के टाटा सफारी में हमें छोटे एलईडी डीआरएल देखने को मिलते थे और न्यू Tata Safari Facelift में आपको बड़ी सी एलईडी डीआरएल मिलती है जो और ज़्यादा खूबसूरत बनाता है, जो आपको फील देता है इलेक्ट्रिक कार का। नई वाले में हमें सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर देखने को मिलता है। साइड से देखने पे जो है ना दोस्तों, पुरानी वाली टाटा सफारी और न्यू टाटा सफारी में खास अंतर देखने को नहीं लगता है, लेकिन न्यू वाली टाटा सफारी में आपको 19 इंच के एलॉय व्हील मिलते हैं, जो पुरानी वाले में हमें 18 इंच के मिलते थे। और न्यू वाली टाटा सफारी के साइड में है ना आपको सफारी लिखा हुआ मिलेगा। इसके एलॉय व्हील में चेंजेस किए गए हैं। अगर आप बैक साइड से देखते हैं ना तो न्यू टाटा सफारी पुरानी वाली टाटा सफारी से अलग दिखती है। पीछे की बैक लाइट में बड़ी सी डीआरएल आपको देखने को मिलता है और पीछे का बम्पर भी चेंज कर दिया गया है, तो पूरा का पूरा बैक साइड भी बदल दिया गया है और फ्रंट साइड तो बदल ही दिया गया है। पुरानी वाली टाटा सफारी में आपको जेस्टर कंट्रोल पावर टेलगेट नहीं मिलता था, नई वाले में आपको मिलता है, तो और ज़्यादा आराम हो गया है। पुरानी वाली टाटा सफारी में आपको पेनारोमिक सनरूफ मिलता था, शार्क टैंक एंटीना मिलता था, नई वाले में भी आपको मिलता है। रेन सेंसिंग वाइपर आपको पुराने वाले में भी मिलता था, नई वाले में भी मिलता है। तो एक्सटीरियर वाइज दोस्तों न्यू Tata Safari Facelift पहले से और ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक हो गई है और ज़्यादा मस्कुलर हो गई है। अब जो है ना लोग जो है ना इसे लैंड रोवर से कंपेयर करने लगे हैं। अब टाटा सफारी करोड़ों के फीचर्स देने लगी है न्यू टाटा सफारी में, और टाटा ने उन लोगों का मुंह बंद कर दिया है जो लोग कहते थे कि टाटा की कार में फीचर्स नहीं मिलते, और अब टाटा जो है ना मजबूती के साथ साथ फीचर्स भी देना शुरू कर दिया है। तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं कि इंटीरियर में क्या क्या खास देखने को मिलेगा पुरानी वाली टाटा सफारी से। तो इंटीरियर में भी दोस्तों बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं पुरानी वाली टाटा सफारी से न्यू Tata Safari Facelift. आप पहले ही नज़र में पहचान जाएंगे कि पुरानी वाली टाटा सफारी का इंटीरियर और नई वाली टाटा सफारी का इंटीरियर कितना ज़्यादा अच्छा कर दिया गया है। रिसेंटली ही टाटा ने पुरानी वाली टाटा सफारी में कई सारे फीचर्स दिए थे, जैसे एडास का फीचर्स हो या फिर इंफोटेनमेंट सिस्टम हो, बड़ी सी स्क्रीन दे दी गई थी और भी कई चीज़ें चेंजेस किए गए थे। लेकिन न्यू वाली टाटा सफारी में और ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं। New Tata Safari Facelift में आपको एल्यूमिनेटेड स्टीयरिंग व्हील मिलता है जो पुरानी वाले में देखने को नहीं मिलता था, और अब जो भी New car आएगी टाटा की उन सभी में आपको एल्यूमिनेटेड स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलेगा। पहले की टाटा सफारी में आपको हाइड्रोलिक स्टीयरिंग व्हील मिलता था और अब जो है ना इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। पुरानी वाली टाटा सफारी में आपको 10.2 इंचेस का, नई वाली टाटा सफारी में आपको 12.3 इंच का टच स्क्रीन देखने को मिलता है। मल्टीपल वॉइस असिस्टेंट फीचर्स मिल जाते हैं, wireless auto and Apple CarPlay, different तरह के साउंड मोड्स और भी कई तरह के साउंड फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। 10 इंच का डिजिटल क्लस्टर जिसमें आपको फुल मैप भी दिया गया है। पुरानी वाली टाटा सफारी में आपको सिंगल जोन क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता था, नई वाली में आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता है। और क्लाइमेट कंट्रोल के जो बटन थे ना वो भी टच स्क्रीन कर दिए गए हैं। और तो और दोस्तों करोड़ों की कार में जो एम्बिएंट लाइट लगी होती है वो एम्बिएंट लाइट आपको टाटा सफारी लगा के दे रहा है। सनरूफ में भी आपको एम्बिएंट लाइट देखने को मिलेगा। इंटीरियर के पूरे डैशबोर्ड में आपको एम्बिएंट लाइट देखने को मिलता है। पुरानी वाली tata safari में हमें सनसेट खरीदना पड़ता था, नई वाली में हमें बिल्कुल फ्री मिलता है। New Tata Safari Facelift में स्टीयरिंग मोड डायल भी चेंज कर दिया गया है, जो पहले से और ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है। और अगर आप नई वाली tata safari का ऑटोमेटिक वर्जन लेते हैं तो इसका गियर नॉब भी चेंज कर दिया गया है, स्टाइलिश कर दिया गया है। और तो और दोस्तों ऑटोमेटिक वेरिएंट में आपको पेडल शिफ्टर भी मिलते हैं। पुरानी वाली tata safari में आपको जे के स्पीकर मिलते थे, नई वाली tata safari में ये जे का स्पीकर तो मिलते हैं, इसमें वूफर भी मिल जाता है। और।